स्टूडेंट, पिछले वीडियो में हमने देखा था उद्योगों की अवस्थिति को प्रभावित करने वाले कारक। मतलब पहले जब शुरू शुरू उद्योग लगाया जाता था तो वहीं पर उद्योग लगाया जाता था जहां पर कच्चा माल की प्राप्ति होती है, परंतु अब इसको बदला गया है। अब वहां उद्योग लगाया जाता है जहां पर उद्योग को अवस्थित करने वाले कारक जैसे भूमि, श्रम, परिवहन, संचार, ये सब जिनमें सबसे ज़्यादा अधिक जिस जगह पाया जाता है वहीं पर उद्योग लगाया जाता है। उसके बाद हमने औद्योगिक तंत्र देखा था, मतलब उद्योग में सबसे पहले कच्चा माल लाया जाता है, फिर उसको मशीन में डाला जाता है, फिर उत्पाद प्राप्त किया जाता है। फिर औद्योगिक प्रदेश देखे थे, मतलब वैसा क्षेत्र जहां एक से अधिक उद्योग लगाए जाए और जो उद्योग हैं आपस में एक दूसरे की मदद करते थे, सहायता करते थे। इसके बाद हमने विश्व के प्रमुख उद्योग देखना प्रारंभ किया था, जिसमें लौह इस्पात उद्योग हमने देखा था, क्योंकि लौह इस्पात उद्योग को ही हम लोग पूरे देश के उद्योग के आधार मानते हैं, क्योंकि इसी से जो लोहा निकलता है या फिर इस्पात निकलता है उसी से मशीनों का निर्माण होता है और नए नए उद्योग बनाए जाते हैं। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे भारत में लोहा इस्पात उद्योग। भारत में इस उद्योग के विकसित होने के मुख्य कारक कच्चे माल की उपलब्धता, सस्ते श्रमिक, परिवहन और बाजार है। लोहा एवं इस्पात उद्योग एक भारी तथा वजन ह्रास उद्योग है। भारत में इस उद्योग का विकास छोटा नागपुर औद्योगिक प्रदेश में हुआ है। इस क्षेत्र के मुख्य इस्पात उद्योग जमशेदपुर, बोकारो, भिलाई, दुर्गापुर, राउरकेला है। इसके अतिरिक्त भद्रावती, विजयनगर, विशाखापट्टनम, सेलम में भी इस्पात उद्योग के केंद्र विकसित हुए हैं। कई कारखाने दूसरे देशों के सहयोग से भी स्थापित किए गए हैं। इनमें भिलाई का कारखाना रूस, रूरकेला तथा जर्मनी का दुर्गापुर का ब्रिटेन के सहयोग से स्थापित किया गया है। भारत है, इसमें जो है लौह इस्पात उद्योग मतलब बहुत ज़्यादा है और इसका यह कारण है क्योंकि भारत में जो कच्चा माल है वह उपलब्ध है और साथ ही साथ सस्ते श्रमिक भी उपलब्ध हैं। भारत के जो श्रमिक हैं उनको अन्य देशों के मुकाबला में जो है कम वेतन दिया जाता है और साथ ही साथ परिवहन और बाज़ार भी उपलब्ध है जहां वे आसानी से अपना सामान बेच सकते हैं। और ये जो छोटा नागपुर पठार है इसमें सबसे पहले जो है इस्पात उद्योग लगाए गए थे। इसके बाद अन्य जगह जैसे हो गया बोकारो, भिलाई, दुर्गापुर, राउरकेला, इन जगहों पर लगाए गए, परंतु ये भी छोटा नागपुर के अंतर्गत ही आते हैं। परंतु अगर हम लोग छोटा नागपुर के बाद की बात करें दूसरे, तो ये विजयनगर, विशाखापट्टनम, भद्रावती, इन जगहों पर भी लौह इस्पात उद्योग हैं। और कुछ कुछ ऐसे उद्योग हैं जिनको अन्य विदेशों की सहायता से, मतलब भारत देश छोड़कर दूसरे देश जैसे रूस हो गया, ब्रिटेन हो गया, इनकी सहायता से जो लौह इस्पात उद्योग लगाए गए हैं, जैसे दुर्गापुर हो गया या फिर रूरकेला हो गया या फिर रूस, इनमें भिलाई का कारखाना, ये सब हो गए जो अन्य देशों की सहायता से लगाए गए हैं। आगे देखिए जमशेदपुर, भारत का पिट्सबर्ग। देखिए पिट्सबर्ग।
जमशेदपुर को भारत का पिट्सबर्ग इसलिए कहा जाता है क्योंकि जमशेदपुर में लौह इस्पात उद्योग है, जमशेदजी टाटा जिनके मालिक हैं। तो ये प्रारंभ से ही अंग्रेज़ों के ज़माना से ही जो है भारत में जो है इस्पात की आपूर्ति करती आ रही है। और पिट्सबर्ग ये एक अमेरिका का राज्य है या फिर एक क्षेत्र है जहाँ पर भारी मात्रा में जो है इस्पात प्राप्त किया जाता है। और पिट्सबर्ग को हम लोग विश्व की इस्पात राजधानी भी बोलते हैं। देखिए, सन 1907 ईस्वी में जमशेदजी टाटा के द्वारा स्वर्ण रेखा और रख कई नदियों के संगम पर साकची नामक स्थान पर भारत के प्रथम आधुनिक लोहा इस्पात उद्योग की स्थापना की गई। जमशेदपुर में लोहा इस्पात उद्योग की स्थापना के लिए आदर्श भौगोलिक कारक उपलब्ध हैं। उच्च कोटि का लौह अयस्क झारखंड के सिंहभूम तथा ओडिशा के मयूरभंज जिले से प्राप्त होता है। कोकिंग कोयला झरिया तथा रानीगंज से प्राप्त होता है। चूना पत्थर ओडिशा के सुंदरगढ़ जिले से तथा पानी स्वर्णरेखा और रख कई नदियों से प्राप्त होता है। कोलकाता बंदरगाह यहाँ से मात्र 250 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ एक अच्छा बाजार भी उपलब्ध है। यह स्थान हवाई मुंबई मुख्य रेलवे तथा राष्ट्रीय राजमार्ग 33 पर स्थित है, जिससे परिवहन की सुविधा प्राप्त होती है। ये जो जमशेदपुर का जो लौह इस्पात उद्योग है, इसको 1907 में जमशेदजी टाटा के द्वारा स्थापित किया था और ये नदी के किनारे स्थित है। नदी का नाम है पहला स्वर्ण रेखा और दूसरा रखकई नदी में नख रखई, यही दोनों नदी है इनके किनारे स्थापित किया गया। और ये जो नदी जिस जगह पर मिलते हैं उनका नाम क्या है? साकची है। जब नदी आपस में मिलते हैं दो नदी तो उसको हम लोग संगम कहते हैं और उसका कुछ अलग नाम दिया जाता है। तो यहाँ पर स्वर्ण रेखा और रखकई नदी का जो संगम होता है उसको साकची नाम दिया गया है। और जो जमशेदजी टाटा थे वे बहुत ही आधुनिक सोच रखने वाले थे। उन्होंने उद्योग इस जगह स्थापित किया जहाँ अन्य औद्योगिक क्षेत्र भी स्थित हैं, जैसे कि यहाँ झारखंड देखिए, झारखंड बगल में ही है, तो झारखंड से यह जो पश्चिमी सिंहभूम है इससे लौह अयस्क प्राप्त करते हैं, या फिर ओडिशा के मयूरभंज जिले से भी लौह अयस्क प्राप्त करते हैं। और अगर हम लोग कोयला की प्राप्त करें तो यहाँ झरिया या फिर रानीगंज, इससे कोयला की प्राप्त कर प्राप्ति करते हैं। और चूना पत्थर, चूना पत्थर ओडिशा के सुंदरगढ़ जिले से प्राप्त करते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ पानी, पानी तो बगल में ही है क्योंकि संगम स्थल पर बनाया गया है साकची, स्वर्ण रेखा नदी और रखई, यही जो दोनों नदी है इससे वे पानी की पूर्ति करते हैं। और साथ ही साथ वहाँ से जो कोलकाता का बंदरगाह है, जिससे एक बगल में बाज़ार भी है और बंदरगाह के द्वारा हम लोग जहाज़ों के द्वारा अपना माल एक जगह से दूसरे जगह भी ले जा सकते हैं। तो बंदरगाह मात्र 250 किलोमीटर स्थित है। मतलब पूरी तरह से जो उस वह जगह था उद्योग लगाने के लिए बहुत ही उचित था। और साथ ही साथ वहाँ पर जो लौह अयस्क या फिर खनिज का जो स्रोत था वह मतलब बहुत ज़्यादा था।
कई सालों तक वहाँ से हम लोग खनिज की प्राप्ति कर सकते थे और आज भी हम लोग प्राप्ति कर रहे हैं। और परिवहन की बात करें तो ये बंदरगाह तो है ही, लेकिन बगल में ही जो टाटा स्टील वहाँ कंपनी है, बगल में ही राष्ट्रीय राजमार्ग थर्टी थ्री स्थित है और ये जो मुंबई मुख्य रेल मार्ग भी वहाँ पर से गुजरता है। तो बिल्कुल उन लोगों को अपना जो व्यापार है, मतलब जो सामान है उसका परिवहन करने के लिए सोचना था ही नहीं। बंदरगाह भी सामने, रेल मार्ग भी सामने और नेशनल हाईवे भी सामने, कोयला भी बगल से ही मिल जाएगा, खनिज भी झारखंड से ही मिल जाएगा। अगर चूना पत्थर तो बगल में ही उड़ीसा राज्य है, उससे ले लेंगे। एकदम सूटेबल जगह में जो था जमशेदजी टाटा यह उद्योग लगाए थे। आगे देखिए, जमशेदपुर में लोहा इस्पात उद्योग विकसित होने के कारण यहाँ कई सहायक उद्योग भी विकसित हुए। इनमें टाटा मोटर्स तथा एग्रीको प्रमुख हैं। इन सहायक उद्योगों में रसायन, इंजन के पुर्जे, कृषि उपकरण, मशीन, मशीनें, टीन के चादरें, केबल तथा तार का उत्पाद किया जाता है। देखिए, अब बगल में क्या उद्योग, मतलब सहायक उद्योग भी लग गए और सहायक उद्योग इस प्रकार से उससे लोहा लेकर वे विभिन्न प्रकार के जो है सामान बनाने लगे। जैसे क्या बनाने लगे, रसायन बनाने लगे, इंजन के पुर्जे बनाने लगे, कृषि उपकरण, ट्रैक्टर हो गया या फिर छोटा मोटा कुछ मशीन हो गया, इस प्रकार से बनाने लगे। फिर चादर बनाने लगे, केबल बनाने लगे, तार बनाने लगे। इस प्रकार से जब उद्योग लगा तो उसके बगल में अन्य उद्योग भी लगे जो कि उनके माल कहीं दूर जाके बेचने का ज़रूरत नहीं होता, वही उद्योग जो उनका माल ले लेते हैं और इंजन हो गया या फिर कृषि उपकरण हो गया, मशीन हो गया या फिर चादर हो गया, ये सब का निर्माण करने लगे। आगे देखिए पिट्सबर्ग। पिट्सबर्ग कहाँ है? मैंने पहले भी बताया है, संयुक्त राज्य अमेरिका में है और इसे जो है विश्व की जो इस्पात है उसकी राजधानी कहा जाता है। विश्व के इस्पात की राजधानी पिट्सबर्ग को कहा जाता है। यह संयुक्त राज्य अमेरिका में है। यह संयुक्त राज्य अमेरिका का सबसे प्रमुख इस्पात केंद्र है। इसे विश्व की इस्पात राजधानी भी कहा जाता है। इस्पात उद्योग की स्थापना के लिए यहाँ अनेक सुविधाएं उपलब्ध है। इस उद्योग को कोयला पिट्सबर्ग तथा लौह अयस्क मिनेसोटा की खाने से प्राप्त होती है। मिनेसोटा से पिट्सबर्ग तक लौह अयस्क का परिवहन ग्रेट लेक्स जलमार्ग के द्वारा होता है। इस कारखाना को ओहिया, मनोगहेला तथा एलघनी नदियों से जल प्राप्त होता है। निर्मित इस्पात को स्थल एवं जल दोनों मार्ग से बाजार में भेजा जाता है। पिट्सबर्ग औद्योगिक क्षेत्र में इस्पात उद्योग विकसित होने के कारण कई अन्य उद्योग जैसे रेल, रेल पटरी, उपकरण, भारी मशीन उद्योग इत्यादि स्थापित हो गए हैं जो कच्चे माल के रूप में इस्पात का उपयोग करते हैं। पिट्सबर्ग जिसे हम लोग इस्पात राजधानी भी कहते हैं, इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पर जो खनिज है वह काफ़ी अधिक मात्रा में है। साथ ही साथ यहाँ पर जो लौह अयस्क है उसकी प्राप्ति कहाँ से होती है? मिनेसोटा के खानों से हो जाती है जो बगल में ही है। और कोयला की प्राप्ति जो होती है पिट्सबर्ग से हो जाती है। और जो जल है, बगल में ही जल है, ये जल दो नदियां हैं जिसका नाम है एलगनी और मोनोगहेला। मोनोगहेला ये जो नदी है वो बगल में ही है, तो इससे जो है जल की आपूर्ति हो जाती है उद्योग में। और इस साथ ही साथ जो इस्पात है उसके जो बाजारीकरण है वो स्थल मार्ग से भी किया जा सकता है वहाँ आसानी से, क्योंकि सड़क वहाँ पर बगल में ही है और जल या समुद्र भी बगल में ही है, तो समुद्र के मा समुद्र के द्वारा भी वे जहाज़ों में अपना जो सामान है, इस्पात है, उसको लोड करके दूसरे देशों में ले जा सकते हैं। तो यह भी बिल्कुल सही जगह लगा हुआ है, इसीलिए इसे जो है लोह इस्पात, लोह राजधानी कहा जाता है, इस्पात राजधानी कहा जाता है पूरे विश्व का, पिट्सबर्ग को। आगे देखिए, यहाँ पर कि जो कच्चे माल है इसका उपयोग करने के लिए वहाँ पर अगल बगल में जो है उद्योग लगाए हैं। जैसे जो भारत में है जमशेदपुर के अगल बगल जो मशीन बनाने वाला उद्योग हो गया, कृषि उपकरण बनाने वाला उद्योग हो गया, इस प्रकार से उद्योग लगे। वैसे ही पिट्सबर्ग का जो इस्पात है उसको खपत करने के लिए वहाँ पर अन्य उप, उप, उद्योग है जो लगाए गए हैं, जैसे रेल, रेल का निर्माण करने वाला उद्योग हो गया, या फिर रेल पटरी निर्माण करने वाला उद्योग हो गया, उपकरण या फिर भारी मशीन उद्योग, इस प्रकार से कई उद्योग वहाँ पर लगाए गए हैं। जो पिट्सबर्ग के जो उद्योग है उससे जो कच्चा इस्पात प्राप्त होता है उसका उपयोग करके ये मशीनें बनाते हैं। फिर आगे देखिए, सूती वस्त्र उद्योग। वस्त्र निर्माण विश्व का सबसे पुराना उद्योग माना जाता है। वस्त्र निर्माण उद्योग में धागे को कातना, बुनना इत्यादि क्रियाएं शामिल है। इस उद्योग का प्रमुख कच्चा माल रेशा है। रेशा दो प्रकार का होता है, प्राकृतिक एवं कृत्रिम रेशे। ऊन, सिल्क, कपास आदि प्राकृतिक रेशे हैं, जबकि नायलॉन, पॉलिस्टर, एक्रेलिक एवं रेयान कृत्रिम रेशे हैं। सूती वस्त्र उद्योग वस्त्र उद्योगों में सबसे महत्वपूर्ण उद्योग है। अठारहवीं शताब्दी में औद्योगिक क्रांति के पूर्व तक सूती वस्त्र हस्तकताई एवं हथकरघों से बनाया जाता था। औद्योगिक क्रांति एवं पावर लूम के आविष्कार के पश्चात इस उद्योग का पूरे विश्व में तेजी से विकास होगा। विद्युत से चलने वाले करघों का पावर लूम कहते हैं। कच्चा माल, शक्ति के साधन, सस्ता परिवहन, अनुकूल जलवायु, कुशल श्रम इसके प्रमुख कारक हैं। चीन, भारत, जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका, ग्रेट ब्रिटेन एवं रूस सूती वस्त्र के महत्वपूर्ण उत्पादक देश हैं। देखिए, सूती वस्त्र उद्योग, जो सूती वस्त्र उद्योग है ये बहुत ही प्राचीन समय से ही इनका जो है अस्तित्व था, क्योंकि लोग बहुत पहले से ही कपड़ा पहनते आ रहे हैं। क्योंकि पहले तो गाड़ी जिस पहले ना तो कोयला का फैक्ट्री था ना गाड़ी का फैक्ट्री था, क्योंकि पहले इन सब का आदमी के पास टेक्नोलॉजी ही नहीं था। लेकिन जो कपड़ा था वह तो लोग जो है कब से पहनते आ रहे हैं। सूती का कपड़ा हो गया, रेशम का कपड़ा हो गया या फिर ऊन का कपड़ा हो गया, इस प्रकार से। और जो वस्त्र निर्माण उद्योग है इसमें मुख्य रूप से तीन प्रकार के हैं। पहला जो है धागे की प्राप्ति करना, फिर धागे मतलब जैसे अगर ऊन बनाना है तो भेड़ का खाल हो गया, या फिर रेशम का कुछ बनाना है तो कोकून हो गया, या फिर अगर सूती बनाना है तो कपास हो गया। तो इस प्रकार से पहले जो है कच्चा माल की प्राप्ति करना, फिर उसको काट के धागा बनाना, उसके बाद जो है कपड़ा की बुनाई करना, इस प्रकार से क्रियाएं शामिल है सूती वस्त्र उद्योग में। और जो ये रेशे होते हैं जिससे हम लोग सूता प्राप्त करते हैं, ये दो प्रकार के होते हैं। पहला प्राकृतिक एवं कृत्रिम रेशे। प्राकृतिक रेशे जैसे कि हम लोग कपास के पेड़ से जो रुई प्राप्त करते हैं, या फिर भेड़ का जो बाल प्राप्त करते हैं, या फिर जूट, जूट हो गया, तो ये सभी हो जाएगा हम लोग का प्राकृतिक रेशे। और कृत्रिम रेशे में आ जाएगा नाइलॉन, पॉलिस्टर, एक्रेलिक, जो हम लोग रासायनिक क्रिया के द्वारा पॉलीमराइजेशन करते हैं और उसको प्राप्त करते हैं। इनमें से जो सूती वस्त्र उद्योग है यह सबसे महत्वपूर्ण उद्योग है, क्योंकि यह बहुत पहले से चलता आ रहा है। आज तक भी सूती वस्त्र की जो मांग है बाज़ार में बहुत ज़्यादा है। आप लोग देखते होंगे यह प्योर सूती का बना है, यह ज़्यादा महंगा है। और जो कृत्रिम रेशा का बना होता है वो कम दाम में भी मिल जाता है। पहले के जो लोग थे वे मशीनों के द्वारा जो है वस्त्रों का निर्माण नहीं करते थे, वे हस्त कताई करते थे एवं हथकरघों से घर बनाते मतलब कपड़ा बनाते थे। परंतु जैसे ही औद्योगिक क्रांति हुई और जो पावर लूम का आविष्कार हुआ, पावर लूम मतलब जो है इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाला या फिर ऊर्जा से चलने वाला मशीन हो गया, जो सूता काटता था और उसको सीधे जो है कपड़ा के रूप में बुन देता था। आजकल मशीन, आजकल जो फैक्ट्रियाँ होते हैं उनमें जो भी धागा बुनाई होता है, धागा या तो निकालना होता है या तो धागा से कपड़ा की जो बुनाई होता है, सब काम मशीन करता है, आदमी कुछ नहीं करता है। तो पावर लूम के आते ही सब बदल गया, हाथ करघा या फिर हस्तकता ये सब गायब ही हो गया, अब सब काम मशीन ही करता है। और जो ये सूती वस्त्र उद्योग है इसको अवस्थित करने वाले कारक कच्चा माल हो गया, शक्ति के साधन हो गया, सस्ता परिवहन, अनुकूल जलवायु, कुशल श्रम, ये सब इसके अवस्थिति के प्रमुख कारण है। जहाँ पर ये सभी जो है अधिक मात्रा में, इन सब में जो सबसे अधिक जहाँ पर पाया जाएगा वहीं पर जो है सूती वस्त्र उद्योग या फिर जो वस्त्र उद्योग है वो लगाया जाएगा। और विश्व की अगर हम लोग बात करें सूती वस्त्र उद्योग की, तो चीन, फिर भारत, जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका, ग्रेट ब्रिटेन, ये सभी सूती वस्त्र उद्योग के प्रमुख उत्पादक देश हैं। भारत में प्राचीन काल से अति उत्तम गुणवत्ता वाला सूती वस्त्र उत्पादन करने वाला प्रमुख देश रहा है। उस काल में भारत में हाथ से सूती वस्त्र का उत्पादन किया जाता था। तो आप लोग देखे होंगे कि जो अंग्रेज ज़माने समय था तो भारत का जो सूती वस्त्र था उसको विदेशों में अंग्रेज लोग निर्यात करते थे और अच्छे जो है मुनाफा कमाते थे। भारत के लोगों से कम में खरीदते थे और विदेश में जाके ज़्यादा में बेचते थे, क्योंकि यहाँ का जो सूती वस्त्र होता था वह बहुत उत्तम गुण वाला होता था। लोग जो है हाथ से ही उसको कताई करते थे और फिर बुनाई करते थे, और जो अंग्रेज हैं इनसे सस्ते में खरीद लेते थे और बाहर जाके महंगे में बेच देते थे। औद्योगिक क्रांति के पश्चात पावर लूम के आविष्कार के कारण पश्चिमी देशों में बने कपड़े सस्ते और अच्छी गुणवत्ता वाले होते थे, इसलिए भारतीय सूती वस्त्र उद्योग प्रतिस्पर्धा में इनसे पिछड़ गया। भारत में सूती वस्त्र की पहली यांत्रिक मिल अठारह सौ चौवन ईस्वी में मुंबई में स्थापित की गई थी। प्रारंभ में इस उद्योग का विस्तार महाराष्ट्र और गुजरात में तेजी से हुआ। अनुकूल आर्द्र जलवायु तथा इस क्षेत्र में कपास का उत्पादन इसका मुख्य कारण था, लेकिन तकनीकी विकास के कारण यह उद्योग देश के अन्य भागों में भी पनपा। वर्तमान समय में आर्द्रता कृत्रिम रूप से उत्पन्न की जाती है। कपास एक शुद्ध पदार्थ है जिसका वजन वस्त्र निर्माण की प्रक्रिया में कम नहीं होता, इसलिए इस वजन सम उद्योग भी कहते हैं। भारत में अहमदाबाद, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, कानपुर, लुधियाना, पानीपत, पुदुचेरी सूती वस्त्र उत्पादन के प्रमुख केंद्र हैं। देखिए, उस समय जो है हाथ से बुनाई किया जाता था, लेकिन अब पावर लूम आ गया, मतलब जो है मशीन आ गए जिसके द्वारा कताई और बुनाई सीधे हो जाता था। तो जो विदेश थे उनमें जो है सस्ते कपड़े और अच्छी गुणवत्ता वाले जो है सूती वस्त्र का निर्माण होने लगा। किससे? मशीनों से। जबकि जो भारत थे अंग्रेजों के अधीन थे, तो इसमें जो औद्योगिक क्रांति हुआ नहीं था। भारत में जो औद्योगिक क्रांति हुआ उनका श्रेय अंग्रेजों को ही मिलना चाहिए। और सबसे पहला जो सूती वस्त्र उद्योग था वह मुंबई में स्थापित किया गया था, वो भी अठारह सौ चौवन में। और यह इसलिए किया गया था क्योंकि जो भारत था वह प्रतिस्पर्धा में पीछे हो रहा था। फिर परंतु यह जो है इसका विस्तार धीरे धीरे अन्य जगहों पर भी होने लगा। महाराष्ट्र में भी हुआ, फिर गुजरात में भी हुआ। इन इन जगहों पर इसलिए किया गया विस्तार क्योंकि जो इन जगह थी वहाँ कपास की खेती अच्छी होती थी, वहाँ का जो जलवायु था कपास की खेती के लिए उपयुक्त था। क्योंकि मैंने बताया था कि पहले के जो लोग थे ये सोचते थे कि जहाँ से कच्चा माल मिला उद्योग वहीं लगा दो, परंतु अभी एडवांस आ गया है तो लोग ये सोचते हैं कि जहाँ कुछ अधिक मतलब कुशल श्रमिक हो, सस्ता परिवहन हो, संचार के साधन हो, जिन मतलब उद्योग को अवस्थित करने वाले जितने भी कारक हैं उनमें से सबसे ज़्यादा कारक जहाँ पर मिलेंगे वहीं पर उद्योग लगाएंगे, और यही सही तरीका है उद्योग लगाने का।
और जो कपास है यह शुद्ध पदार्थ है, मतलब अगर इसको हम लोग काटेंगे, धागा बनाएंगे और कपड़ा बनाएंगे तो जितना कपास हम लोग शुरू में लेंगे और जितना कपड़ा बनाए, यदि हम लोग दोनों का वजन करेंगे तो वजन में कोई अंतर नहीं आएगा, थोड़ा बहुत अंतर हो सकता है लेकिन ज़्यादा अंतर नहीं आएगा। इसलिए इसे वजन सम उद्योग भी कहते हैं, क्योंकि इसका जो वजन है वह कम नहीं होता है, जितना कच्चा माल आता है उतना का ही उत्पाद होता है। फिर आगे देखिए, भारत में अहमदाबाद, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, कानपुर, लुधियाना, पानीपत, पुदुचेरी, ये सभी जगहें यहाँ पर सूती वस्त्र उद्योग लगाए गए हैं। इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में हम लोग आगे देखेंगे अहमदाबाद हो गया, ओसाका हो गया, इस प्रकार से। आई होप जो वीडियो है आपको समझ में आया होगा। यदि वीडियो आपको समझ में आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इस चैनल को HDS tutorial को सब्सक्राइब करें। Thank you.